गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम प्रोनाउन सीखने जा रहे हैं। प्रोनाउन कैसे कहते हैं, ठीक है, ये आज हम समझेंगे अपने इस चैप्टर पे। प्रोनाउन, ठीक है, इसे हिंदी में सर्वनाम कहा जाता है। प्रोनाउन होता क्या है, चलिए हम पहले दो सेंटेंसेस यहाँ पे मैंने लिखा है, इससे समझने का कोशिश करते हैं। पहला सेंटेंस क्या है, Priya is a little girl, Priya is pretty. Priya क्या है, एक छोटी बच्ची है और वो बहुत ही प्रीटी है, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही अच्छी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, फर्स्ट वाले सेंटेंस में हमने क्या किया, हमने यहाँ प्रिया यूज किया और फिर प्रिया के बारे में बात करने के लिए अगेन प्रिया का यूज़ किया, ठीक है, सेंटेंस में। और अगर आगे हम कोई सेंटेंस लिखते हैं तो हम भी क्या करते हैं, प्रिया ही यूज़ करते, ठीक है। तो प्रिया यहाँ पे क्या है, प्रिया यहाँ पे नाउन है, ठीक है। आपको याद होगा कि जो भी नाम होता है वो क्या होता है, नाउन होता है, ठीक है। तो प्रिया यहाँ पे क्या है, नाउन है। तो हम क्या किए, यहाँ पे प्रिया यूज़ किए, इसके बाद भी प्रिया यूज़ किए। अगर हम कोई आगे सेंटेंस लिखते प्रिया के बारे में तो हम क्या करते, प्रिया यूज़ करते हैं। तो क्या होता है कि इस तरह से सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर है वो सही नहीं लगता। अब सेकंड वाले सेंटेंस को आप देखो, सेकंड वाले में क्या बोल रहा है, Priya is a little girl, she is pretty, ठीक है। Priya is a little girl, she is pretty. अब देखो ये सी किसकी जगह पे आया, प्रिया के जगह पे आया, ठीक है। प्रिया ऊपर वाले सेंटेंस में हम लोगों ने यूज किया था और सेकंड में क्या यूज किया, शी यूज किया। तो ये शी किसके जगह पे आया, प्रिया के जगह पे आया है, ठीक है। शी किसके जगह पे आया, प्रिया के जगह पे आया। तो ये जो शी है, ठीक है, ये जो सी है यहाँ पे, ये क्या है, ये क्या है, शी जो है ये क्या है, प्रोनाउन है, ठीक है। क्या है, प्रोनाउन है। अब देखो प्रोनाउन क्या होता है, प्रोनाउन का डेफिनेशन क्या है, a pronoun is a word used in place of noun. Pronoun वैसा वर्ड है जो कि नाउन के जगह पे आता है, नाउन के प्लेस पे यूज होता है। तो देखो यहाँ पे प्रिया क्या था, नाउन, उसके जगह पे क्या आया, शी। तो शी क्या है यहाँ पे, प्रोनाउन, ठीक है। A pronoun is a word used in place of noun, ठीक है। वैसे वर्ड जो कि नाउन के प्लेस पे यूज होते हैं उसको हम लोग प्रोनाउन बोलते हैं। अब देखो कुछ प्रोनाउन का एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिखा है, जैसे I, me, we, us, you, him, she, her, it, they and them, ठीक है। ये सारे क्या हैं, कॉमन प्रोनाउन है।
अब देखो आई हो गया तो आई क्या होता है? सब्जेक्ट के सेंटेंस के फ़र्स्ट में आता है और मी सेंटेंस के लास्ट में आता है। उसी तरह से we sentence के फ़र्स्ट में आता है और अस लास्ट में आता है। You first में भी आ सकता है, लास्ट में भी आ सकता है। ही फ़र्स्ट में आता है, हिम लास्ट में आता है। सी फ़र्स्ट में आता है और हर लास्ट में आता है। It first में आ सकता है, लास्ट में भी आ सकता है। दे फ़र्स्ट में आता है और देम सेंटेंस के लास्ट में आता है। यहाँ पे जो ही है, ठीक है, वो किसके लिए यूज़ होता है? मेल के लिए, ठीक है। मतलब जो मेल कैटेगरी के रहेंगे, मैस्कुलिन जेंडर, उन लोगों के लिए यूज़ होगा, ठीक है। और शी किसके लिए यूज़ होता है? जो फेमिनिन है, ठीक है, फेमिनिन जेंडर के लिए, समझ रहे हो। जैसे प्रिया है, प्रिया क्या है? एक लड़की है, तो लड़की के लिए क्या आया? शी। अगर यहाँ पे राम रहता तो राम के जगह के लिए क्या आता? ही आता, ठीक है। तो होमवर्क में आपको क्या मिला है? होमवर्क में इसी से रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चंस है जिस पे आपको प्रोनाउन अलग करने हैं, तो उसे आपको बनाना है और इसको कॉपी में अच्छे से लिखना है।